बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, how are you, कैसे हैं सब? तो आज हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है covalent bond and types of covalent bond on the basis of electronegativity difference. कि electronegativity जो होती है, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था बड़ी डिटेल के साथ प्रीवियस लेक्चर में, कि electronegativity क्या होती है और उसकी बेस पे कंपाउंड की नेचर को बयान किया जाता है कि वो कंपाउंड polar है या फिर Non Polar है। तो electronegativity के डिफरेंस की बुनियाद पे हम कंपाउंड की नेचर को जस्टिफाई करते हैं कि ये कंपाउंड polar होगा या ये कंपाउंड polar नहीं होगा। तो उसी बेस पे हम ये जस्टिफाई करते हैं। ठीक है, हम देखते हैं covalent bond, types of covalent bond on the basis of electronegativity difference. Electronegativity का जो डिफरेंस आएगा, देखें covalent bond जब बनेगा तो म्यूचुअल शेयरिंग होगी of one two three electrons from both bonded atoms. एक एटम और दोनों एटम अपनी अपनी तरफ से इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे। ठीक है, फिर electronegativity का क्या रोल होगा? Electronegativity होती है ability to attract the shared pair of electron. जो इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर किया हुआ होता है उस शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की सलाहियत। तो covalent bond में क्योंकि दोनों साइडों से इलेक्ट्रॉन शेयर किए जाते हैं, तो यहाँ पे अगर तो दोनों तरफ से हाइड्रोजन, दोनों तरफ से एटम सिमिलर हुए, एक जैसे हुए, जैसे हाइड्रोजन एच टू, इधर भी हाइड्रोजन इधर भी हाइड्रोजन, जब इस तरह के सिमिलर एटम्स होंगे तो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। ना उसकी भी electronegativity बराबर है उसकी भी बराबर है, दोनों की बराबर होने की वजह से वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, दोनों के दरमियान में रहेगा, किसी एक एटम की तरफ नहीं मूव करेगा, तो ओवरऑल वो न्यूट्रल रहेगा। तो इस तरह के कंपाउंड को हम कहते हैं Non Polar bond. अच्छा देखिए नेक्स्ट, अगर ऐसे दो एटम्स के दरमियान में covalent bond बन रहा हो और ऐसा बॉन्ड जो कि दो एटम्स के दरमियान में बने और दो एटम जो हों वो दोनों डिफरेंट हों, सिमिलर ना हों, जैसे H C L, H F, hydrogen और ऑक्सीजन, इस तरह के बॉन्ड जो जिनके दरमियान में electronegativity का डिफरेंस मौजूद हो, तो इसमें क्या होगा, electronegativity के डिफरेंस होने की बेस पे जिसकी electronegativity ज़्यादा होगी वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और जिसकी electronegativity ज़्यादा होगी वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और, और उस पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, या उसे हम कहते हैं पार्शियल नेगेटिव चार्ज। और दूसरा होगा जिसकी electronegativity कम होगी। हमने प्रीवियस वीडियो में बड़ी डिटेल के साथ इसको डिस्कस किया था, अगर किसी ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो वो उसको दोबारा देखे।
electronegativity वाली वीडियो को, तो उसमें बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस किया था कि जिसकी electronegativity ज़्यादा होगी वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, दूसरे लफ्ज़ों में हमने कहा था that will be electropositive element या इलेक्ट्रोनेगेटिव, जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, जिसकी electronegativity कम होगी उस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा, जिसकी electronegativity ज़्यादा उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज, जिसकी electronegativity कम लेस होगी उस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, एक पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा, एक पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा। चलें हम यहाँ पे थोड़ा सा electronegativity की बेस पे देखते हैं कि कैसे डिवाइड किया जाता है। पहले यहाँ पे देखें, हमने कहा difference of electronegativity less than 1.7, covalent bond सिर्फ और सिर्फ उसी वक्त बनेगा जब दो एटम्स के दरमियान में electronegativity का जो डिफरेंस है वो 1.7 से कम हो। अगर कम होगा तो covalent bond होगा, अगर 1.7 या 1.7 से अबव डिफरेंस ज़्यादा होगा तो वो कंपाउंड कोवेलेंट नहीं होगा, वो फिर आयोनिक होगा। ठीक है, अच्छा कम जब होगा ना 1.7 से कम, इसको फिर दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। जब मैंने डिटेल में बताया था, एक 0 से 0.4 तक और दूसरा 0.5 से 1.6 तक। जो डिफरेंस होगा 0 से 0.4, it is a minor difference approaching to zero और अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू ज़ीरो। कम डिफरेंस की बेस पे ये जो बॉन्ड बनेगा Non Polar Bond बनेगा, और यहाँ पे electronegativity का काफ़ी डिफरेंस मौजूद है, 0.5 से 1.6। तो जहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस होगा उसको हम कहेंगे polar bond. तो दो किस्म covalent bond is divided into two types, first one is polar bond, second one is non polar bond. तो पहले हम polar और Non Polar Bonds को यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करते हैं कि polar bond के और Non Polar के अंदर क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। तो यहाँ पे पांच किस्म के मेजर डिफरेंसेस हैं जो यहाँ पे मैं बताऊंगा, तो उसके बाद हम इनकी एग्जांपल्स को स्टडी करते हैं। देखिए पहले नंबर पे तो डेफिनेशन बताएं, पहले नंबर पे क्या बताना है, definition polar bond non polar bond की। Non Polar Bond क्या कौन सा होता है? Non polar bond is that type of bond which is formed between two similar atoms, between two similar, जो एक जैसे एटमों से मिलकर बने उसे कहते हैं Non Polar Bond. दूसरा, polar bond is that type of bond which is formed between two dissimilar atoms, जो दो अपोजिट किस्म के एटम से मिलकर बने और दो अपोजिट किस्म के मिलेंगे तो उनके अंदर electronegativity का डिफरेंस होगा, electronegativity की डिफरेंस की बेस पे वो कंपाउंड polar हो जाएगा, तो हम कहेंगे that compound, that bond will be polar bond.
तो दूसरा डिफरेंस, दूसरे डिफरेंस में देखेंगे attraction towards shared pair of electron, क्योंकि electronegativity की हमने डेफिनेशन की थी कि शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की सलाहियत। तो यहाँ पे दोनों एटम्स की अट्रैक्शन देखेंगे, attraction towards share pair of electron, कि शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की तरफ अट्रैक्शन किसकी ज़्यादा है किसकी कम है। अगर तो ये दोनों सिमिलर एटम होंगे, दोनों एटम सिमिलर होंगे, सिमिलर होने की बेस पे, जैसे हमने यहाँ पे कहा अगर दोनों एटम सिमिलर होंगे, एक जैसे होंगे, तो फिर ये अट्रैक्शंस इक्वली होंगी, बराबर होंगी, क्योंकि एटम सेम है तो अट्रैक्शन भी सेम होंगी। तो हम कहेंगे shared pair of electron will be equally attracted by both nuclei. Nucleus को हम कहते हैं न्यूक्लियाई, nucleus का प्लूरल है न्यूक्लियाई, ठीक है। और दूसरी साइड पे अगर तो इक्वली शेयर्ड हो Non Polar Bond, अगर अनइक्वली अट्रैक्टेड हो, अनइक्वली अट्रैक्टेड, एक ही अट्रैक्शन ज़्यादा है एक ही कम, एक की electronegativity ज़्यादा है एक ही कम, तो unequally attracted by both nuclei, तो फिर बॉन्ड बनेगा polar bond. अब हम देखते हैं चार्ज सेपरेशन। जैसा कि मैंने अभी बताया कि एक ही electronegativity ज़्यादा होगी तो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, जब अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो उस पर आ जाएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, और जिसकी electronegativity कम होगी उस पर कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। यस, तो हम देखते हैं चार्ज सेपरेशन। जो Non Polar Bond होगा उसमें electronegativity का डिफरेंस नहीं होगा, या माइनर सा होगा या नहीं होगा, तो इस बेस पे उस पर कोई चार्ज नहीं आएगा, कोई चार्ज Non Polar Bond पे कोई चार्ज एग्जिस्ट नहीं करेगा, लेकिन polar bond पे एग्जिस्ट करेगा। तो जिसकी electronegativity ज़्यादा हो गई वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, कौन सा चार्ज, पार्शियल नेगेटिव चार्ज, और जिसकी electronegativity कम होगी उस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। तो हम कैसे लिखेंगे, हम कहेंगे मॉलिक्यूल के दो एंड होते हैं, एक साइड पे एक एटम, दूसरी साइड पे दूसरा एटम। तो हम कहेंगे one end of molecule having more electronegative element, molecule का वो हिस्सा जिस हिस्से में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट अटैच है, acquire partial negative charge. For example H C L है, अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल दूं एच सी एल, ये एक मॉलिक्यूल है, एक इसका ये एंड है, एक ये एंड है, तो कहता है वन एंड ऑफ मॉलिक्यूल, इस मॉलिक्यूल का वो end having more electronegative element, इसमें से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है, क्लोरीन की electronegativity ज़्यादा है, इसकी बात हो रही है। कहता है जिसकी electronegativity ज़्यादा हो, one end of molecule having more electronegative element acquire partial negative charge, इसकी electronegativity ज़्यादा है तो इस पर कौन सा चार्ज आएगा, Partial negative charge. Partial का सिंबल होता है यूं करके partial negative. While, while other end, दूसरा एंड जो होगा, दूसरा एंड बच जाएगा, while other end acquire partial positive charge. तो यहाँ पे कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। तो इस तरह से polar बॉन्ड वजूद में आएगा, polar बॉन्ड बनेगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, चार्ज सेपरेशन समझ आ गई। Non polar में कोई सेपरेशन नहीं होगी, जबकि polar में सेपरेशन हो जाएगी, एक पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज, एक पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। फिर हम कहते हैं distribution of electronic cloud, hydrogen और क्लोरीन के दरमियान में यहाँ पे एक एटम, एक इलेक्ट्रॉन इसका हाइड्रोजन का है और एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन का है। ये जो इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है, इलेक्ट्रॉन्स हैं, कहता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड, या इर्द, इसके इर्द गिर्द और भी लोन पेयर्स मौजूद हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे शो किया हुआ है कि क्लोरीन के ऊपर दो लोन पेयर, यहाँ लोन पेयर, यहाँ लोन पेयर, तीन लोन पेयर हैं और एक बॉन्डिंग पेयर है। तो यहाँ पे देखें इसका इलेक्ट्रॉन, इसको इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड बोलते हैं। फिर कहता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक, मैंने यहाँ पे शॉर्टकट लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉन आईसी, इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड। तो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगी Non polar में और polar में? देखें जो Non polar होगा उसके अंदर ये डिस्ट्रीब्यूशन होगी सिमेट्रिकली, उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन कैसी होगी, सिमेट्रिकली, यानी कि सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे, अपनी अपनी जगह पे होंगे, कोई फ़र्क नहीं आएगा। जबकि polar बॉन्ड की बात करेंगे तो हम कहेंगे asymmetrically distribution over whole molecule. ये जो होल मालिक्यूल है, होल मालिक्यूल पे इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड की जो डिस्ट्रीब्यूशन होगी आसिमेट्रिकल होगी। आसिमेट्रिकल मीन दोनों के दरमियान में नहीं रहेगा, बल्कि क्या होगा, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी, और यहाँ ये जो शेयर्ड पेयर है इसकी electronegativity ज़्यादा होने की वजह से ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। जब अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो इसके अपने इलेक्ट्रॉन भी थोड़ा सा साइड पे हो जाएंगे, पोल प्रोड्यूस होगा। पोल प्रोड्यूस जब होगा तो हम उसे कहते हैं distribution of electronic cloud is asymmetrically. Pole produce ही उसी वक्त होता है जब इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड की जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो एसिमेट्रिकल हो, और अगर सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड हो फिर यहाँ पे Non polar बॉन्ड बनेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसी होगी, ये भी हाइड्रोजन है, ये भी हाइड्रोजन है, इसके अंदर भी एक इलेक्ट्रॉन, इसका भी एक इलेक्ट्रॉन, तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है ये दोनों पूरे मॉलिक्यूल में सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। ये वाला इलेक्ट्रॉन पेयर या शेयर्ड पेयर जो है ये सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा in the non polar bond such as hydrogen hydrogen molecule. अब देखते हैं electronegativity difference जो अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया, तो डिफरेंसेस में भी ये आप लिख सकते हैं कि electronegativity के डिफरेंस को जब बात करेंगे हम कहेंगे in the non polar bond, in the non polar bond the difference of electronegativity should equal to zero और अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि ज़ीरो हो या ज़ीरो से नज़दीक नज़दीक हो। कितना?
ज़ीरो से लेकर ज़ीरो पॉइंट फोर तक, ये इसको हम electronegativity difference approaches to zero ही एक्सेप्ट करेंगे। जब इतना कम डिफरेंस होगा तो हम कहेंगे the bond formed will be non polar bond. For example C H four है हमारे पास, एक हाइड्रोजन है एच टू मालिक्यूल, तो ये भी Non Polar है, सी एच फोर भी Non Polar है। देखते हैं कैसे, हाइड्रोजन की electronegativity कितनी है टू पॉइंट वन, दूसरे की भी टू पॉइंट वन, डिफरेंस कितना आ गया zero point zero, it's mean non polar. Zero difference हो तो फिर ये कंपाउंड कौन सा होगा, Non Polar. अब सी एच फोर देखते हैं, कार्बन की कितनी टू पॉइंट फाइव, हाइड्रोजन की electronegativity कितनी है टू पॉइंट वन, डिफरेंस कितना आ गया zero point four. It is in the range of zero to zero point four, so it is also non polar bond. Organic compound जो होते हैं उनके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन के मरकबात होते हैं जिन्हें हम हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। Organic chemistry of hydrocarbons is called organic chemistry. तो ऑर्गेनिक chemistry के अंदर हाइड्रोकार्बन्स होते हैं और हाइड्रोकार्बन में कार्बन हाइड्रोजन की electronegativity difference ज़ीरो पॉइंट फोर होता है, ये बहुत कम होता है, इसीलिए क्योंकि ये इस रेंज में आ रहा है इसी वजह से हम इसको Non Polar कंसीडर करते हैं करते हैं और हम कहते हैं organic compounds are non polar in nature, वो नेचर में Non Polar होते हैं, इसी वजह से हम उनको Non Polar में कंसीडर करते हैं। फिर देखते हैं कि polar बॉन्ड में क्या होगा, कहता है greater electronegativity difference greater is the polarity. अगर electronegativity का डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा तो बॉन्ड जो बनेगा उसके अंदर जो पोलैरिटी प्रोड्यूस होगी वो उतनी ही ज़्यादा पोलैरिटी होगी। electronegativity का डिफरेंस ज़्यादा, पोलैरिटी ज़्यादा, electronegativity का डिफरेंस कम, पोलैरिटी भी कम। तो एक शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, क्या पूछा जा सकता है, why H two O molecule is more polar as compare to ammonia molecule. या ऐसा भी पूछा जा सकता है why why the polarity of H two O is greater than N H three, उसकी उससे ज़्यादा पोलैरिटी क्यों है। तो देखते हैं एच टू ओ के अंदर कौन सी चीज़ है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। ऑक्सीजन की electronegativity कितनी है थ्री पॉइंट फाइव और हाइड्रोजन की जैसा हमने यहाँ पे डिस्कस किया कितनी है टू पॉइंट वन। डिफरेंस देखें, डिफरेंस इज वन पॉइंट फोर, difference ज़्यादा है। अच्छा अब देखें एन एच थ्री में नाइट्रोजन की electronegativity कितनी होती है थ्री पॉइंट ज़ीरो, जबकि हाइड्रोजन की कितनी हमने लिखी हुई है टू पॉइंट वन, और डिफरेंस कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट नाइन। तो यहाँ देखें, यहाँ डिफरेंस वन पॉइंट फोर है, यहाँ डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट नाइन है। Because the electronegativity difference is greater In H2O, in H2O the electronegativity difference is greater than the difference of electronegativity in the NH3, because there is a bigger difference, so the polarity will be much more of H2O as compared to ammonia. तो यही रीज़न है कि यहाँ पे electronegativity ज़्यादा है तो ये ज़्यादा polar होगा, यहाँ पे electronegativity का डिफरेंस कम है तो ये कम polar होगा कंपैरेटिवली, ठीक है। तो इसी के लिए इसी को हमने शॉर्टकट करके असूल बना लिया, एक रोल बना लिया, क्या कि greater electronegativity difference, if there is a greater electronegativity difference then the greater is the polarity, and if there is smaller electronegativity difference then the polarity will also be smaller, polarity भी कम होगी electronegativity का डिफरेंस अगर कम होगा, ठीक है। अब हम इनके Examples देखते हैं। जो polar bond है, polar covalent bond या सिंपली polar bond भी कहते हैं, इसके Examples वाटर, जैसा कि अभी हमने स्टडी किया यहाँ पे, water is a polar compound. तो polar में हमने क्या कहा, H2O, यहाँ पे ऑक्सीजन है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन। तो हमने कहा था जो मोर नेगेटिव हो, क्या, end of molecule having more electronegative element acquire partial negative charge, उस पर कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल नेगेटिव चार्ज। तो यहाँ पे देखें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है, ऑक्सीजन या हाइड्रोजन? ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए इस पर कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल नेगेटिव चार्ज। और हाइड्रोजन पे कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल पॉजिटिव, पार्शियल पॉजिटिव। अच्छा, हाइड्रोजन फ्लोराइड को देखें, HF, हाइड्रोजन के आउटर में एक इलेक्ट्रॉन होता है, फ्लोरीन के आउटर में सेवन, तो ये एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करके अपना ऑक्टेट पूरा करता है और ये एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करके अपना डुप्लेट कंप्लीट करता है। तो ओवरऑल बनता है HF molecule. तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है, फ्लोरीन। फ्लोरीन की electronegativity कितनी होती है, 4.0, हाइड्रोजन की 2.1, ठीक है। तो ये मोर नेगेटिव है तो इसकी electronegativity ज़्यादा होने की बेस पे कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियल नेगेटिव, और हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब देखिए मिथाइल क्लोराइड, मिथाइल क्लोराइड का फार्मूला होता, होता है C H three C L. इसको हम स्ट्रक्चर ड्रा करें तो इस तरह करते हैं, C H three C L, यहाँ पे C H three C L यहाँ पे अटैच है। इसमें से देखें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है, क्लोरीन, जो कि नॉन मेटल है, जो कि ग्रुप नंबर सेवन ए में मौजूद है। ये भी ग्रुप नंबर सेवन ए में है, ये भी ग्रुप नंबर सेवन ए में है। Group number seven A, six A और सेवन ए वालों की electronegativity ज़्यादा होती है, जो हमने पढ़ा था। तो यहाँ पे मोर electronegativity है क्लोरीन, इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। और कार्बन पे लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा चार्ज आ जाएगा, पार्शियल पॉजिटिव। अब एग्जाम्पल नेक्स्ट है मेथानोल। मेथानोल का फार्मूला होता है सी एच थ्री ओ एच। अच्छा देखें सी एच थ्री तीन हाइड्रोजन अटैच हैं, एक ऑक्सीजन और एक एच। इसमें देखें कार्बन और हाइड्रोजन ऑक्सीजन में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन सा है? ग्रुप नंबर सिक्स ए वाला ऑक्सीजन। ऑक्सीजन पे क्योंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है कौन सा चार्ज आएगा? पार्शियल नेगेटिव। और कार्बन पे कौन सा चार्ज आएगा? पार्शियल पॉजिटिव। और हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को ये भी ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो हाइड्रोजन पे भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आएगा। अच्छा अब देखें नेक्स्ट एग्जांपल्स हैं नॉन polar कंपाउंड की। फॉर एग्जांपल हमने कहा था नॉन polar कंपाउंड कब बनता है? Formed between two similar atoms, ये डेफिनेशन की थी। For example H two similar, दोनों हाइड्रोजन है, एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है, यहाँ पे एच एच मालिक्यूल बनेगा। तो जब इस तरह का मालिक्यूल नॉन polar बॉन्ड बनेगा तो यहाँ पे कोई चार्ज नहीं आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। इलेक्ट्रॉन क्या है? Equally attracted by both nuclei, तो इन बिटवीन होगा और कोई नो चार्ज सेपरेशन, यहाँ पे हम चार्ज को शो नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरी एग्जांपल है C L two, similar atoms C L two, तो यहाँ देखें क्लोरीन क्लोरीन के दरमियान में बॉन्ड बन रहा है, कोई चार्ज शो नहीं करेंगे, ठीक है। तीसरी एग्जाम्पल हमने कहा कि इन इसी तरह की और एग्जाम्पल्स हैं, सिमिलर एग्जाम्पल्स जैसे एफ टू, जैसे एच टू, सी एल टू, ऐसे ही F two, B R two, I two, सारी के सारी एग्जाम्पल एक जैसी हैं। ऐसे ही इन तीनों एग्जाम्पल को इस तरह बना के डॉट एंड क्रॉस और बॉन्ड बना के शो किया जा सकता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है टेट्राक्लोरोमीथेन। इट्स मीन कार्बन, इसे इसका दूसरा नाम है कार्बन टेट्राक्लोराइड। टेट्राक्लोरोमीथेन भी कहते हैं और कार्बन टेट्राक्लोराइड भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें एक कार्बन है दरमियान में जिसके पास चार इलेक्ट्रॉन है और क्लोरीन ने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया हुआ है, तो टोटल चार क्लोरीन ने चार इलेक्ट्रॉन दिए, चार उसके अपने थे, कितने हो गए? आठ इलेक्ट्रॉन, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। इसको इस तरह से भी शो कर सकते हैं। अच्छा, इसमें अहम बात क्या है, गौर करने वाली बात यह है कि कार्बन और क्लोरीन की electronegativity difference मौजूद है। डिफरेंस ये सिमिलर तो नहीं है, सिमिलर एटम की बात की थी, तो नॉन polar में क्या होना चाहिए? सिमिलर। तो नॉन polar में ये क्या है, कार्बन और क्लोरीन सिमिलर नहीं है, फिर ये नॉन polar क्यों हुआ? देखें कि ये कार्बन सेंटर में है, अगर ये क्लोरीन इसके इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो उसके अपोजिट साइड पे क्लोरीन इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और ये वाला क्लोरीन अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और ये वाला क्लोरीन अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो रिजल्टेंट के तौर पे यहाँ पे जो डाइपोल बन रहा होगा, जब पोलैरिटी प्रोड्यूस होती है तो पोल प्रोड्यूस होता है, डाइपोल मूवमेंट होता है। तो यहाँ पर भी डाइपोल मूवमेंट होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं अगर इसकी निशान बना दूँ, डाइपोल मूवमेंट इस तरह से शो हो रहा है, यहाँ पे ये अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, यहाँ पे क्लोरीन उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, यहाँ पे ये क्लोरीन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। तो कार्बन को चारों तरफ से इक्वल फोर्स लग रही है, कार्बन को चारों तरफ से, चार क्लोरीन अटैच हैं, चारों तरफ से इक्वली अट्रैक्शन हो रही है, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को इक्वली अट्रैक्शन हो रही है। तो इस तरह चार किस्म के डाइपोल मूवमेंट बनेंगे। ये वाला dipole moment according to right side और ये लेफ्ट साइड, दोनों डाइपोल मूवमेंट आपस में एक दूसरे के असर को, इफेक्ट को क्या कर देंगे, कैंसल आउट। और कैंसल आउट करेंगे तो ये न्यूट्रल हो जाएगा, कोई चार्ज नहीं आएगा। अच्छा, एक क्लोरीन ऊपर की तरफ अट्रैक्ट कर रही है, एक क्लोरीन नीचे की तरफ अट्रैक्ट कर रही है, ये डाइपोल मूवमेंट ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ, तो दोनों अपोजिट साइड पे हैं डाइपोल मूवमेंट, एक दूसरे के असर को क्या कर देंगे, नलीफाई कर देंगे, कैंसल आउट कर देंगे। और उसके नतीजे में सी सी एल फोर ये वाले बॉन्ड भी न्यूट्रल हो जाएंगे। और ओवरऑल ये C C L four carbon tetrachloride जो बॉन्ड बनेगा ये ओवरऑल न्यूट्रल मॉलिक्यूल होगा, इस पर कोई पार्शियल पॉजिटिव या पार्शियल नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा। तो इसकी, इसी की मिलती जुलती एक और एग्जांपल है डाइसाइलेन की, S I two H six. यहाँ पे दो सिलिकॉन हैं, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन इधर अटैच हैं, तीन हाइड्रोजन इधर अटैच हैं। डॉट एंड क्रॉस से शो करेंगे तो इस तरह से, अगर लाइन से शो करेंगे तो ये तरीकाकार होगा। तो यहाँ पे भी बिल्कुल वही डाइपोल मूवमेंट वाला इफेक्ट होगा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन एक दूसरे का असर को ज़ायल करेंगे, ये वाला हाइड्रोजन इस वाले हाइड्रोजन के इफेक्ट को ज़ायल करेगा, ये वाला हाइड्रोजन इस वाले हाइड्रोजन के डाइपोल मूवमेंट को क्या कर देगा, कैंसिल आउट, नलीफाई कर देगा। और रिजल्टेंट के तौर पे S I two H six ये जो हमें कंपाउंड हासिल होगा ये एज अ न्यूट्रल होगा, इस पर कोई चार्ज नहीं होगा, कोई चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगी, इक्वल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगी, सिमेट्रिकल होगी, चार्ज भी नहीं होगा और इलेक्ट्रॉन्स भी इक्वली अट्रैक्टेड होंगे और सिमिलर नहीं होंगे एटम। क्यों? यहाँ पे डाइपोल मोमेंट एक दूसरे के असर को क्या कर रहे हैं, नलीफाई। तो ओवरऑल ये कंपाउंड जो बनेगा ये क्या बनेगा, Non polar bond. ये रीज़न पूछी जा सकती है, why the carbon C C L four is non polar, why the compound carbon tetrachloride is considered as non polar, give reason. Short question में पूछा जा सकता है why carbon tetrachloride और why disilane compound is considered as non polar bond, why, give the reason. तो यही रीजन आप बताएंगे कि ये दोनों एक दूसरे के dipole moment, dipole moment opposite side पे होगा, एक दूसरे के असर को कैंसिल आउट करेंगे और रिजल्टेंट के तौर पे वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल होगा, इसलिए हम इसको Non Polar में कंसीडर करेंगे। इसी तरह S I two H six में सारे हाइड्रोजन एक दूसरे के डाइपोल मूवमेंट के इफेक्ट को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट, नलीफाई, और रिजल्टेंट के तौर पे हमें न्यूट्रल मालिक्यूल हासिल होगा और ये नेचर में क्या होगा, Non polar bond, ठीक है। इसी तरह बिल्कुल कार्बन टेट्राक्लोराइड और डाइसाइलेन की एग्जाम्पल की तरह सिमिलर एग्जाम्पल्स होंगी C H four, C H four, यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के दरमियान में electronegativity का डिफरेंस माइनर सा थोड़ा सा मौजूद है, लेकिन ये हाइड्रोजन एक दूसरे के असर को ज़ायल कर रही होंगी। बिल्कुल इसी तरह की एग्जाम्पल बनेगी, यानी कि कार्बन ऊपर भी एक हाइड्रोजन, नीचे भी हाइड्रोजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन है और इस साइड पे भी हाइड्रोजन है। ये सारी हाइड्रोजन एक दूसरे के असर को क्या कर रही होंगी, नलीफाई, कैंसिल आउट कर देंगी और रिजल्टेंट के तौर पे हमें न्यूट्रल मालिक्यूल बनेगा और इसको हम कंसीडर करेंगे एज अ Non polar. इसी तरह एस आई एच फोर, जैसे कार्बन सी एच फोर, इसी तरह एस आई एच फोर और इसी तरह S I C L four. S I दरमियान में सिलिकॉन आ जाएगा और साइडों में चार क्लोरीन अटैच होंगे, तो ये भी ओवरऑल एक दूसरे के डायपोल मोमेंट को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट, और रिजल्टेंट के तौर पे हमें जो मालिक्यूल बने मिलेगा वो कम नेचर में Non polar bond होगा। तो यहाँ पे आपने शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर आ जाता होता है, what is difference between non polar polar bond and non polar bond and give examples. ये पांच डिफरेंस लिखेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच डिफरेंस लिखेंगे और फिर एग्जांपल्स दे देंगे C H four H two H two N H three. अगर शॉर्ट क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए why the polarity of water molecule is greater than ammonia, तो आप यहाँ पे बताएंगे कि अगर ग्रेटर electronegativity difference हो तो पोलैरिटी भी ज़्यादा होती है, ये रीज़न बताएंगे और इसको जवाब देंगे। अगर एग्जाम्पल्स कहा जाए तो ये एग्जाम्पल्स हैं water molecule, hydrogen fluoride, methyl chloride, methanol. और दूसरी Non polar की example H two, similar atoms H two C L two, similar examples F two B R two I two. और अगर सी सी एल फोर और एस आई टू एच सिक्स और S I H four S I C L four ये पूछा जाए तो ये एग्जाम्पल दे सकते हैं। अगर ये डिफरेंस पूछा जाए शॉर्ट क्वेश्चन में why the C C L four is considered as non polar, तो आप इसकी रीज़न भी बताएंगे कि यहाँ पे डाइपोल मोमेंट जो है एक दूसरे के असर को कैंसिल आउट करेंगे, इसलिए हम इसको Non polar में कंसीडर करेंगे।